Pushpa impossible serial के सभी फैंस को मेरा नमस्कार। तो फ्रेंड्स धीरे धीरे इस सीरियल की कहानी जो है, Pushpa Impossible की कहानी और इंटरेस्टिंग होती जा रही है। तो आज के एपिसोड में सबसे पहले सीन में ये दिखाया गया है कि जुगल के साथ पुष्पा गायत्री कला मंदिर जाती है, क्योंकि वहाँ एग्जीबिशन लगने वाला है और वो वहाँ पर स्टॉल के लिए बात करने जाती है। लेकिन वहाँ पर जुगल और पुष्पा को ये पता चलता है कि वीरेंद्र सेतलवाड़ ने सारे के सारे स्टॉल बुक कर लिए हैं और तभी उनकी नज़र सामने वीरेंद्र सेतलवाड़ पर पड़ती है। जुगल गुस्से में वीरेन की तरफ़ बढ़ता है और वीरेन जो है हाथ जोड़ के कमेंट पास करने के चक्कर में है, कमेंट कर भी रहा है उन्हें। और दोनों के बीच में, वीरेन और जुगल के बीच में थोड़ी सी तू तू मैं मैं होती है। वीरेन उन्हें झुकाने का प्रयास करता है, कहता है कि तुम लोगों के पास पैसे तो है नहीं और इतने बड़े जगह पे तुम लोग अपना एग्जीबिशन लगाने के लिए आ गए हो, क्या बेचोगे यहाँ? कुछ तो तुम्हारे पास माल भी नहीं है। ऐसा करो कि मैंने बहुत सारे स्टॉल यहाँ पे लिए हैं, तुम मेरा ही स्टॉल संभालो, अच्छी सैलरी दूँगा, अच्छा कमीशन दूँगा, तुम लोगों की कुछ कमाई हो जाएगी। वीरेन के ऐसे बात करने पर जुगल को बहुत कस के गुस्सा आता है, लेकिन जुगल के गुस्सा को पुष्पा शांत कर देती है और वहाँ से जुगल बोल के निकलता है कि हमारा भी स्टॉल भले ही एक कुर्सी पे लगे, लेकिन लगेगी तो ज़रूर लगेगी। और उसके बाद पुष्पा और जुगल एक टी स्टॉल पर चाय पीने के लिए आते हैं, दोनों चाय पी रहे तभी पुष्पा की नज़र जो है सामने फुटपाथ पर कपड़ा बेचने वाले पर एक व्यक्ति पे पड़ती है। वो जुगल से कहती है, देख जुगल, वहाँ मुझे कुछ दिखाई दे रहा है। जुगल समझ जाता है कि पुष्पा उससे क्या कहना चाहती है। तो जुगल पुष्पा से कहता है कि मैं समझ गया तू मुझसे क्या कहना चाहती है, अब तू पटोले को फुटपाथ पे लाएगी। अरे पटोला एक बहुत ही उत्कृष्ट कला है और हम उसे इस तरह से सड़कों पर बेचेंगे। तो पुष्पा कहती है कि जब वीरेन ने वहाँ पर कब्जा कर लिया है तो कहीं ना कहीं से तो हमें शुरुआत करनी ही होगी ना, और हम कौन सा, हम तो पटेल पटोले के छोटे-छोटे आइटम बेचना चाहते हैं और बहुत सारे जो साधारण लोग हैं, वो जो कम पैसे वाले हैं, वो हमारे माल तक पहुंचेंगे तो पटोला छोटे-छोटे चीज़ों के माध्यम से ही हर घर में जगह बनाएगा, इसलिए मेरा ये आइडिया बुरा नहीं है। तो इस पर जुगल कहता है कि आइडिया तेरा बुरा नहीं है, लेकिन मैं तेरे इस आइडिया पे बिल्कुल भी राजी नहीं हूँ, क्योंकि मैं पटोले को फुटपाथ से शुरू नहीं करना चाहता हूँ, इससे तो वीरेन और खुश हो जाएगा। तो इस पर जुगल कहता है कि काश मैंने इस मुहिम को बीच में ना छोड़ा होता, लेकिन सुब्रा चली गई और मुझे अच्छा नहीं लगा इस मुहिम को आगे अब चलाने में। तो इस पर पुष्पा कहती है कि सुब्रा बहन का इसमें कुछ भी दोष नहीं है, तुझे इस मुहिम को उसी वक्त और आगे ले जाना चाहिए था, लेकिन जो पहले हुआ सो हुआ, अब तू इस मुहिम को मेरे साथ आगे बढ़ा और हम बहुत सारे लोग तेरे साथ हैं और हमें छोटे से छोटे शुरुआत करनी है।
तो फ्रेंड्स, इनकी कहानी तो यहीं ख़त्म हो जाती है, लेकिन अब आगे की कहानी में बहुत सीरियस मोड़ है, क्योंकि पुष्पा आई है आयुषी मैडम के घर और आयुषी मैडम से वो सिर्फ़ ये कहने के लिए आई है कि आप कोर्ट केस वगैरह ना करें, लीगल प्रोसेस ना शुरू करें। तो इस पर आयुषी मैडम कहती हैं कि मैं भी नहीं करना चाहती थी, लेकिन जिस तरह से महेंद्र भाई गोलू को लेके भाग गए, उससे मुझे ये सब कुछ करना पड़ा। मैं तो सिर्फ़ उनके साथ गोलू को बांटना चाहती थी। तो इस पर पुष्पा कहती है कि नहीं, जैसा आप चाहती वैसा होगा। और उसके बाद पुष्पा जो है चौल में आती है तो देखती है कि महेंद्र जो है काफ़ी रुआशा है और रो रहा है। और रो रो के वो कह रहा है कि वो आयुषी मैडम मेरे साथ गोलू को बांटना चाहती है, लेकिन मैं नहीं बांटना चाहता हूँ, क्योंकि आयुषी मैडम पे मुझे ज़रा सा भी भरोसा नहीं है। वो पहले गोलू को मुझसे बांटेगी और फिर पूरा का पूरा मुझसे छीन लेगी और मैं ये होने नहीं दूँगा। तो इस पर पुष्पा कहती है कि देख महेंद्र, अभी तू शांत हो जा और थोड़े ठंडे दिमाग से सोच। और वहीं पे बैठे हुए वकील जो हैं आमिर भाई, वो भी कहते हैं कि जो भी कीजिए महेंद्र भाई, वो लीगल प्रोसेस से कीजिए। और जहाँ तक डीएनए टेस्ट का बात है, वो तो होगा ही, क्योंकि उन्होंने केस किया है और डीएनए टेस्ट में जब निकलेगा कि वो सगी माँ है तो वो पूरा का पूरा दावा करेंगी। इसलिए आपको इस मामले में बिल्कुल शांति से काम लेना होगा। और अब इधर देखिए बापोदरा जी को, बापोदरा जी हाथ हिला हिला के अपने खाली कमरे में भाषण देने में लगे हुए हैं। और किसे भाषण दे रहे हैं? बस भाषण का स्टाइल मार रहे और तभी सुशीला आती है और पूछती है कि ये किसे भाषण दे रहे हो? तो वो बोलता है कि मैं कल्पना में बहुत सारे लोगों को देख रहा हूँ कि मैं जब कॉरपोरेटर बन जाऊँगा, बहुत बड़ा नेता बन जाऊँगा, बड़े बड़े लोगों के बीच में रहूँगा तो कैसे उतनी उतनी भीड़ में भाषण दूँगा। बस इस खुशी को मैं अभी महसूस करना चाहता हूँ। तो पुष्पा कहती है कि अभी तुम बने नहीं हो और बनने का अभी सपना केवल देख रहे हो, मत देखो ऐसे सपने। और फिर अब इधर दीप्ति को दिखाया गया है। दीप्ति जो है वो जुगल के साथ बैठी हुई है और प्लान कर रही है कि किस तरीके से पटोले के बिज़नेस को एकदम लो लेवल पर शुरू किया जाए। तो जुगल जो है वो पुष्पा की बातें उसे बताता है तो दीप्ति कहती है कि माँ गलत आइडिया नहीं दे रही है। और फिर वो अपने मोबाइल पर भी आ, कुछ आइडियाज़ जो है छोटे छोटे बैग, पर्स, बहुत सारी चीज़ें हैं, उसका आइडिया जुगल को देती है। और जुगल कहता है कि तुम तो मेरी मदद करोगी लेकिन और मदद की ज़रूरत पड़ेगी। तो इस पर दीप्ति कहती है कि राशि और चिराग भी आपकी मदद करेंगे। अब आगे फिर से एक बार सुशीला के घर पर चलते हैं, यानी कि बापोदरा के साथ। अब बापोदरा जो है वो सुशीला को बताता है कि मुझे एमएलए साहब का बेटा बहुत पसंद आया, दुष्यंत बहुत संस्कारी लड़का है और मैं चाहता हूँ कि अगर मैं कॉरपोरेटर बन जाऊँ तो अपनी प्रार्थना के लिए दुष्यंत का हाथ मांगूं, अपनी प्रार्थना का हाथ दुष्यंत के हाथ में दूँ। तो ये बात सुनने के बाद सुशीला कहती है कि ऐसा तो कभी करना ही नहीं, क्योंकि अपनी जो प्रार्थना है वो किसी भी कीमत पे दुष्यंत से तो क्या किसी भी लड़के से शादी नहीं करेगी। और रही बात चिराग की तो चिराग से उसकी शादी हो ना हो ये आप जानिए, लेकिन वो दुनिया के किसी भी लड़के से शादी नहीं करेगी। अब इधर आगे दिखाया गया है कि महेंद्र को लेकर पुष्पा और आमिर भाई वकील देवी सिंह शेखावत के पास आते हैं और देवी सिंह शेखावत जो हैं, उनको पुष्पा जो है महेंद्र के साथ हुए पूरी घटना को बताती है कि किस तरह से महेंद्र गणपति बाबा के मंदिर की सीढ़ियों पर से बच्चे को लाया था और किस तरह से पाला पोसा, फिर आयुषी मैडम के साथ किस प्रकार से गोलू जो है प्रोग्राम देते देते ये पता चला कि वो आयुषी मैडम का ही बेटा ये सारे किस्से वो लोग देवी सिंह शेखावत को सुनाती हैं और रिक्वेस्ट करती हैं कि वो इनका केस लड़े। लेकिन देवी मैडम ये कहती हैं कि उन्हें ऑस्ट्रेलिया एक सेमिनार में जाना है और अपनी बेटी से भी मिलने जाना है, इसलिए वो ये केस हाथ में नहीं ले सकती हैं क्योंकि सारी चीज़ें पहले से सेट है। महेंद्र काफ़ी बोलता है, लेकिन वो कहती हैं कि आपको मैं दूसरा वकील देती हूँ और दूसरे वकील का वो एड्रेस भी देती हैं। तो फ्रेंड्स, आज के एपिसोड की कहानी बस यहीं तक थी। अब कल के एपिसोड में राशि का दिखाया जाएगा कि राशि कॉलेज जाती है तो फिर उसे दुष्यंत एक मैसेज करता है और उस मैसेज के थ्रू वो राशि को अपने पीछे पीछे कैश कर लेता है और राशि सोचती कि वो दुष्यंत को पकड़ने जा रही है, लेकिन दुष्यंत उसे अपने पीछे पीछे लिए लिए एक कॉलेज के कमरे तक ले जाता है और जैसे ही राशि उस कमरे में प्रवेश करती है, अंदर जाती है, दुष्यंत जो है वो बाहर से कमरे को बंद कर देता है। अंदर से राशि बहुत चिल्लाएगी लेकिन कमरा नहीं खुलेगा। तो फ्रेंड्स, आगे क्या होगा ये हम लोग कल के एपिसोड में देखेंगे। आज के लिए फ्रेंड्स बस इतना ही। Bye bye friends.